सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी और Micromax की तरफ से। रेडमी का Note 8 जो आपको मिल जाएगा साढ़े ग्यारह हज़ार का, दूसरी तरफ है Micromax का Note 1 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है ग्यारह हज़ार का। तो दोनों में सिर्फ पाँच सौ का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं Note 8 के साथ साढ़े ग्यारह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। इसके बाद आपको मिल जाता है ये कवर जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल दी गई है, सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये ब्लैक कलर में डेटा केबल, क्वालिटी इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट आपको Note 8 के अंदर दिया गया है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है Note 8 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के Note 8 के साथ साढ़े ग्यारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी मिल जाती है और चार्जर भी फास्ट दिया गया है काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ। चलिए देखते हैं दोस्तों, फिर भी अगर आप पाँच सौ रुपये और कम खर्च करते हैं Micromax के Note 1 पे जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है, तो उसके साथ आपको ग्यारह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इसके बॉक्स में आपको सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक मिनी बॉक्स में मिलता है सिम इजेक्टर टूल पीछे लगा हुआ, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। पहला फ़र्क ये है इसके साथ आपको कवर नहीं दिया गया। इसके बाद मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल ही दी गई है। अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, लेकिन दोस्तों बिल्ड क्वालिटी के अंदर फ़र्क है केबल की, ज़्यादा बड़ी आपको दी गई है रेडमी के Note 8 के साथ। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में छोटा सा चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल है। अब इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक अट्ठारह वाट का ही फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर मिल जाता है। तो चार्जर आपको दोनों के साथ एक जैसे दिए गए हैं अट्ठारह वाट के। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Micromax के साथ ग्यारह हज़ार में। दोस्तों देखा जाए तो वैसे तो बॉक्स के कंटेंट्स एक जैसे ही दिए गए हैं, दोनों के साथ टाइप सी केबल है, अट्ठारह वाट के फास्ट चार्जर है, बस एक कवर का फ़र्क है। लेकिन पाँच सौ रुपये कीमत ज़्यादा है Note 8 की, तो उसके अंदर आपको जो बिल्ड क्वालिटी है डेटा केबल की और चार्जर की वो ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो Micromax के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है प्लास्टिक के टाइप का, स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं इसके बैक पैनल पे।
वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 8 में आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो रेडमी के Note 8 की ज़्यादा बेटर है Micromax से। बाकी दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों के काफ़ी बढ़िया है। कलर आप देख सकते हैं किसका आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं दोनों के बैक पैनल पर बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Micromax में पीछे आपको चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा पाँच मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको दिया गया है बैक पैनल पे। कैमरे की परफॉर्मेंस रेट के हिसाब से अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 8 के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका तेरह मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको दिया गया है बैक पैनल पे ही। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस वैसे तो आपको दोनों के अंदर काफ़ी अच्छी दी गई है, लेकिन कैमरे को लेकर और भी ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाता है रेडमी का Note 8। कैमरा इसका ज़्यादा बेटर है। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होने की वजह से मुझे Note 8 का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो रेडमी के Note 8 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है सिक्स पॉइंट थ्री इंचज़ का, सवा छः इंच की डिस्प्ले है इसके अंदर लगभग। लेकिन Micromax के अंदर आपको six point six seven inches की डिस्प्ले दी गई है, साढ़े छः इंच और ज़्यादा ही। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको Micromax और ज़्यादा अच्छा दिया गया है। बाकी दोस्तों दोनों के अंदर आपको I P S full H D plus display मिल जाती है, तो इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। अब एक्चुअल में डिस्प्ले की क्वालिटी में कौन सा ज़्यादा अच्छा है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो रेडमी के Note 8 में आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। होम स्क्रीन पे ही सारी ऐप्स दी गई हैं। Micromax में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों यूज़र इंटरफेस को लेकर इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है Micromax का Note 1, क्योंकि इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस दिया गया है। एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस आपको देखने को नहीं मिलती Note 8 की तरह। यूज़र इंटरफेस के अंदर Micromax ही ज़्यादा अच्छा है। अब दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन के अंदर फ़र्क है। Note 8 के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी कॉमन हो गया, लेकिन Micromax के अंदर आपको पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में। एजिस बेजल्स आपको दोनों के अंदर डिस्प्ले में लगभग बराबर ही दिए गए हैं। साइज़ के अंदर ज़्यादा बढ़िया है Micromax. लेकिन बात करें अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में, तो दोस्तों वैसे तो दोनों के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है, लेकिन अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे तो उसके अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। Note 8 के डिस्प्ले का साइज़ तो छोटा है, लेकिन एक्चुअल में जो डिस्प्ले की क्वालिटी है, ब्राइटनेस है, वो रेडमी के Note 8 के अंदर ही आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होने की वजह से ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का Note 8 इन दोनों मोबाइल्स में डिस्प्ले को लेकर। हालांकि साइज़ आपको और ज़्यादा बेटर मिल जाता है Micromax के अंदर, डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा है डिस्प्ले का, लेकिन दोस्तों क्वालिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिल जाती है। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। साइडों से बिल्ड क्वालिटी आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है रेडमी के नोट 8 के अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। नोट 8 के अंदर आपको I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज दोनों के अंदर आपको बराबर दी गई है, लेकिन चौंसठ जी बी में से आपको रेडमी के नोट 8 के अंदर फ्री मेमोरी मिलती है पचास जी बी के आसपास, Micromax के अंदर दी गई है पचपन जी बी के आसपास। तो पाँच जी बी और ज़्यादा फ्री दी गई है Micromax के अंदर और इसकी कीमत भी पाँच सौ कम है। तो रैम और स्टोरेज को लेकर Micromax ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों के अंदर। नोट 8 के अंदर आपको एंड्रॉइड का नाइन पाई वर्जन दिया गया है, लेकिन Micromax के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है। इस चीज़ में Micromax ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो नोट 8 के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार एम एच की, Micromax के अंदर आपको बैटरी मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, लेकिन और भी ज़्यादा बढ़िया मिलता है Micromax के अंदर। कीमत भी कम है पाँच सौ और इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो रेडमी के नोट 8 में आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर और Micromax के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर आपको दिया गया है Micromax के अंदर ही। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है। अब ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर Micromax पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप रेडमी का नोट 8 ही खरीदिएगा। डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी ज़्यादा अच्छी दी गई है, कलर्स ब्राइटनेस ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो भी आप रेडमी का नोट 8 खरीदिएगा। डिज़ाइन को लेकर ये मोबाइल ज़्यादा अच्छा है क्योंकि क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है इसके अंदर। गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन भी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो भी आप नोट 8 ही खरीदिएगा, इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी ज़्यादा, आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो आप Micromax का नोट 1 खरीदिएगा, बैटरी इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो भी आप Micromax लीजिएगा, इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो दोस्तों देखा जाए तो तीन खूबियाँ हैं नोट 8 के अंदर, अच्छी डिस्प्ले, ज़्यादा अच्छा कैमरा और ज़्यादा अच्छा डिज़ाइन। तीन खूबियाँ अगर आपको ये चाहिए तो आप नोट 8 ले सकते हैं। दो खूबियाँ इंपॉर्टेंट आपको Micromax के अंदर बहुत अच्छी दी गई हैं, अच्छा प्रोसेसर और काफ़ी बढ़िया बैटरी। अब आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसकी खूबियाँ ज़्यादा पसंद आई, तीन खूबियाँ नोट 8 की या दो इंपॉर्टेंट खूबियाँ Micromax की। ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।